हेलो गाइस, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ लीवर फ्राई की रेसिपी। इसके लिए मैंने थोड़ा पतीले में थोड़े से लीवर के पीसेस लेकर उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है, फिर लाल मिर्च पाउडर और फिर हम थोड़ा सा नमक डाल के इसको मैरिनेट करके रख लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप में चलेंगे। देखिए दोस्तों, हमने सबको मैरिनेट करके रख लिया है थोड़ी देर के लिए। अभी हम प्रेशर कुकर में ऑयल डालकर प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज को मैंने कट करके रख लिया था, उसका भी हम फ्राई करेंगे। देखिए मैं जिस तरह कर रही हूँ आप लोग भी उसी, उसी तरह कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी डिश बन के रेडी होगा ये। तो प्याज डालने के बाद हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे इसी प्रेशर कुकर में ही। हाँ, प्याज को अच्छे से फ्राई करने से उसका कलर भी अच्छा आएगा और मतलब अच्छा भी दिखेगा भी वो डिश। तो आप लोग इस स्टेप को अच्छे से कीजिएगा। जब ये प्याज फ्राई हो जाएगा तभी हम क्या करेंगे ना, इसमें देखिए अभी प्याज फ्राई हो गया है। अभी हमने ये लिया था लाल सूखा लाल मिर्च जो होता है उसका और लहसुन अदरक का पेस्ट बना लिया था, उसको इसमें डाल देंगे। और ये बहुत ही अच्छा लगेगा इसका टेस्ट। इसके बाद अभी इसको मिला के इसको अच्छे से मतलब फ्राई करेंगे तेल में। इसमें क्या है ना, आप जितना अच्छे से फ्राई करेंगे टेस्ट भी उतना अच्छा आएगा। देखिए ये अच्छे से फ्राई हो रहा है धीरे धीरे। आपको ऐसे धीरे धीरे करके इसको चलाना है, जैसे कि वो लगे ना, जैसे कि वो जल ना जाए उस टाइप का। फिर क्या करना है ना, आपको सारे लीवर जो हमने मैरिनेट करके रखा था वो इसमें डाल के फिर इसको ऐसे धीरे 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 चलाना है। अभी देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया। इसी स्टेज में आप थोड़ा पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल डाल के आपको चलाना है इसको। देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है अभी मसाले का। लीवर जो है ना उसको थोड़ा टाइम चाहिए मतलब गलने के लिए, नहीं तो वो अच्छा नहीं लगेगा, कच्चा रह जाएगा। उसको पकने के लिए थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, तो वही हम कर रहे हैं। अभी हम इस स्टेज में थोड़े से आलू डाल दिए हैं। मैंने थोड़ा बॉयल आलू रख लिया था, उसको मैंने कट करके इसमें डाल दिया है। उड़िया लोगों को क्या है ना, सारे डिशेस में आलू थोड़ा अच्छा लगता है उन लोगों को खाने में, तो इसलिए मैंने आलू <laughs> डाल दिया है। आप लोग स्किप भी कर सकते हैं, बिना आलू के भी आप बना सकते हैं इसको। सिर्फ लीवर का फ्राई भी बहुत अच्छा लगेगा।
तो आलू डालने के बाद कुछ नहीं, इसको वैसे ही मसाले को और थोड़ा गलने के लिए छोड़ देना है, वो फ्राई हो जाएगा अच्छे से। फिर हमें क्या करना है ना, इसमें लास्ट स्टेप है कि हमें थोड़ा गरम मसाला देख सकते हैं आप, उसको डाल देना है। यही बस उतना ही है, ये एंडिंग स्टेप है। आपको गरम मसाला डालने के बाद इसको अच्छे से चला देना है। तो अभी क्या है ना, ये अच्छे से रेडी हो गया है। आप इसको थोड़ा स्टीम में बिठा दीजिएगा कवर करके बीच में, ताकि वो जो लीवर है वो अच्छे से पक जाए। अभी देखिए हमने इसको जगह निकाल दिया है प्लेटिंग के लिए। बहुत ही अच्छा दिख रहा है इसका लुक, बहुत ही टेस्टी भी था, जैसे अच्छा दिख रहा है वैसा लग भी रहा था। आप भी अपने घर में ये लीवर फ्राई ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कैसा लगा। And don't forget to subscribe my channel. Thank you guys.